वे एक ऐसे व्यक्ति हैं जिन्होंने सभी नियमों को तोड़ दिया और बिना किसी जान पहचान के उचा उठते गए वे कभी कोई राजनीतिक व्यक्ति नहीं रहे लेकिन देश के सभी दलों ने हर राजनेता ने और देश के हर इनसान ने उन्हें इतना सम्मान दिया कि वे स्वाभाविक रूप से उस उच्छ पद पर पहुँच गए बस उनकी सादगी और इमानदारी ने उन्हें विभिन पदों पर पहुँचाया शायद इस से पहले कभी कोई दूसरा व्यक्ति ऐसा नहीं रहा जिसके कोई राजनीतिक संबंध नहीं रहे हूँ नहीं किसी तरह की राजनीतिक पार्टी के समर्थन के बिना कभी कोई व्यक्ति इस देश का राश्ट्रपती नहीं बना है बस अपनी विशुद इमानदारी और उत्साह से जिस तरह से वे वैग्यानिक समुदाय में उंचे उठे लोग उन्हें अंदेखा नहीं कर सके और वो स्वाभाविक रूप से राश्ट्रपती बनने के उस मुकाम पर पहुँच गए और वे इतने अनोखे व्यक्ति थे कि इस देश के राश्ट्रपती के पद पर होते हुए भी बड़ी सरलता से उपलब्ध थे इससे पहले ऐसा कभी नहीं हुआ कोई भी जो देश का प्रमुख होते हुए भी इतनी आसानी से उपलब्ध था ये एक बहुत गरीब परिवार के लड़के की कहानी है जो दक्षिन भारत में तमिलनाडू के एक छोटे से कस्बे में पैदा हुआ था अपनी साधारणा कांक्षाओं और अपने जीवन में कहीं पहुँचने की अपनी ललक और इच्छा के साथ उसने खुद को शिक्षित किया धीरे धीरे स्वयम को सबसे प्रमुख वैमानी की इंजिनियरों में से एक पनाया और न सिर्फ इस देश में बलकि पूरी दुनिया में एक महान अंतरिक्ष वैग्यानिक बन गया और फिर वो इस देश का राश्ट्रपती बना वो एक अविश्वसनी ये इंसान है उनके कोई राजनीतिक संबंध नहीं है वे कभी राजनीतिक व्यक्ती नहीं रहे लेकिन देश के सभी राजनीतिक दलों ने हर राजने ताने और देश के हर इंसान ने उनको इतना सम्मान दिया कि वे स्वाभाविक रूप से उस उच्छ पद पर पहुँच गए बस आपको ये बताने के लिए कि कितनी सादगी से वो अपना जीवन जीते हैं उनका पिछली बार जब मैं मेरे खयाल से मैं लेबनौन से आ रहा था मैं बेरूट से लोट रहा था और मैं दुबाई एरपोर्ट पर लगभग कुछ घंटे ठहरा पांच घंटे या वैसा कुछ और मैं स्थानिय न्यूस पेपरों को पढ़ रहा था एक खबर छपी थी एक बॉक्स में रिपोर्ट थी कि भारतिय राश्ट्र पती ने एक सुरक्षा कर्मी से बात की एसी कुछ रिपोर्ट मुझे दिल्चस्पी हुई मैं इसके बारे में पढ़ रहा था हुआ ये था कि जिस होटल में वे ठहरे थे दुबाई का कोई बड़ा होटल जब रहे अंदर प्रवेश कर रहे थे उन्होंने एक सुरक्षा कर्मी को देखा और उसे पहचान लिया और तमिल में बोले आरे वेल स्वामी कैसे हो यहां क्या कर रहे हो इस सुरक्षा कर्मी ने लगभग 30 साल पहले बहुत थोड़े समय के लिए उनके लिए ड्राइवर के रूप में काम किया था उन्हें वो आदमी याद था और वो वही पर उसके पास गए और उससे बात की उन्होंने उसे गले लगाया और कहा कि तुम बाद में मुझे भी कुछ काम है रात में जब मैं दस बजे लोटू तो तुम मेरे कमरे में आना तो पीपर में सुरक्षा कर्मी के साथ वो इंटरव्यू छपा था उस शखस ने पत्रकार के साथ साज़ा करते हुए बताया कि कैसे राश्ट्रपती आया और उससे बात की और उसे अपने कमरे में आमंतरित किया लेकिन उसे लगा कि उसके लिए वहाँ जाना उचित नहीं होगा और वे उस तरह के व्यक्ति हैं एक बेहत सरल इंसान जो बगएर किसी बड़ी प्रतिसपर्धा की भावना लिए जीवन में अपना मार्ग बनाते हैं किसी महान महत्वा कांख्षा से संचालित इंसान की तरह नहीं लोगों के लिए कुछ करने की सरल इच्छा रखना और खुद को बस एक रामीर लड़के से देश के राष्ट्रपती तक आगे बढ़ने देना ये एक साधारन सी कहानी है जो बताती है कि एक इनसान बेहत साधारन साधनों के साथ खुद के लिए और अपने आसपास के लोगों के लिए क्या कर सकता है जबकि उसके हाथों में कोई महान साधन नों हो कई माइनों में खास कर भारतिय ग्रामीर शात्रों के लिए जो सामाजिक, आर्थिक और दूसरे सांस्कृतिक बंधनों में जीते हैं उनके लिए अपने गाउं से आगे सोचना जबर्दस्ट फाइदे जैसा है ये ऐसी चीज है जो देश के बाहर से आने वाले लोग नहीं समझेंगे गाउं से परे आपकी सोच फाइदे मंद होती है गाउं से बाहर जाना एक महान अवसर जैसा है तो एक ग्रामीर लड़के से बड़ा वैग्यानिक बनने और अंतराश्ट्रियस तर पर विख्यात वैग्यानिक बनने और देश के राश्ट्रपती बनने के लिहाज से ये एक बहुत बड़े कालपनिक सपने जैसा हुआ ये ऐसी चीज नहीं है जो इस तरह की जगाया पर होती है क्योंकि आम तोर पर जब व्यक्ति के पास आवश्यक परिवारिक, शेक्षडिक और दूसरी तरह की प्रिष्ट भूमी न हो वे आगे नहीं बढ़ते। की साथगी और इमानदारी ने उन्हें विभिन पदों पर पहुचाया। मैं मंदिर के पास रुकता। यहां मुझे कुछ अजीब सा महसूस होता था क्योंकि मंदिर जाने वाले लोग मुझे शक की निगाह से देखते थे। शायद वे हैरान होते थे के एक मुसल्मान लड़का मंदिर के सामने क्या कर रहा है। सच्चाई यह थी के मुझे मंत्रों का लएवध पाठ सुनना अच्छा लगता था। मुझे उनका एक भी शब्द समझ नहीं आता था। लेकिन उनमें एक अजीब सा जादू था। और दूसरा कारण था मेरा दोस्त रामनात शास्त्री। वो मुख्य पुरोहित का बेटा था। शाम के समय वो अपने पिता के साथ बैठ कर स्तोत्रों का पाठ करता था। बीच बीच में वो मेरी और देखकर मुस्कुरा भी देता था। विद्यालय में मैं और राम कक्षा में पहली बेंच पर एक साथ बैठते थे। हम भाईयों जैसे थे। बस वो यग्योपवीत पहनता था और हिंदू था। जबके मुसल्मान होने के नाते मैं सफेद टोपी पहनता था। जब हम पाँचवी कक्षा में थे। तब एक दिन एक नए अध्यापक हमारी कक्षा में आए। वे काफी सख्त मिजास दिख रहे थे। अपनी हथेली पर बेंथ ठक ठकाते हुए उन्होंने पूरी कक्षा का चक्कर लगाया। आखिर वे हमारे सामने आकर खड़े हो गए। और चिल्ला कर बोले। ए सफेद टोपी वाले। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई पुरोहित के बेटे के पास बैठने की। चलो पौरन सबसे पिछली बेंच पर जाओ। मुझे बहुत बुरा लगा। रोनी सूरत लिये मैं अपनी किताबें लेकर सबसे पिछली बेंच पर जा बैठा। चुट्टी के बाद राम और मैं दोनों ही चुपचाप खूब रोय। हमें लगा के हम कभी दोस्त नहीं रह पाएंगे। उस दिन जब मैं घर लटा तो मेरी सूरत देखकर पिधाजी बोले। तुम रो रहे थे। क्या हुआ बेठा। मैंने पूरी बात उन्हें बताई। उधर राम ने भी अपने घर में ये बात बताई। अगली सबह राम दोडता हुआ हमारे घर आया और बोला। पिधाजी ने तुम्हें फौरन हमारे घर बुलाया है। मैं बहुत डर गया। मुझे लगा के अब मुझे और डांट पड़ेगी। राम के घर हमारे नए अध्यापक को देखकर तो मेरी जान ही निकल गई। राम के पिता जी ने सकती से अध्यापक जी से कहा। जो कुछ भी हुआ उसके लिए आपको कलाम से माफी मांगनी होगी। मुझे विश्वास ही नहीं हो रहा था कि मुख्य पुरोहित अध्यापक जी को मुझसे माफी मांगने को कह रहे थे। वे कह रहे थे इश्वर की द्रिष्टी में कोई बच्चा किसी से कम नहीं है। अध्यापक होने के नाते आपका कर्तव्य है कि आप अपने चात्रों को उनकी अलग-अलग प्रिष्ट भूमियों के बावजूद मिल जुल कर रहना सिखाएं। अब से आप इस विद्याले में नहीं पढ़ाएंगे। अध्यापक जी ने तुरंद उनसे क्षमा मांगी और मुझे गले लगाते हुए कहा। कलाम मुझे बहुत अफसोस है कि मैंने तुमारा दिल दुखाया। आज मैंने जीवन का एक बहुत ही महत्वपून सबक सीखा है। राम के पिता जी ने जब देखा कि अध्यापक जी को सच मुझ अपने किये पर खेद है तो उन्होंने उन्हें विद्याले में पढ़ाना जारी रखने को कहा। राम और मैं फिर से पहली बेंच पर बैठने लगे। हमारी दोस्ती आज भी बरकरार है। मैं प्रथम आया। दूसरा विश्वयुद्ध बस खत्म ही हुआ था और भारत उत्सुक्ता से अपनी आजादी का इंतजार कर रहा था। रेडियो पर अकसर सुना ही देता था कि गांधी जी ने घोशना की है। भारत वासी अपने भारत का निर्मान खुद करेंगे। देश अभूत पूर्व आशा से भरा था। मैं मन ही मन अपने देश के लिए कुछ करना चाहता था। इसके लिए किसी अच्छे विद्यालाय में पढ़ना जरूरी था। लेकिन मैं अपने माता पिता से ये बात कहने का साहस नहीं जुटा पाता था। क्योंकि मैं जानता था कि वे मुझे अच्छे विद्यालाई में नहीं पढ़ा पाएंगे। एक दिन मुझे अच्रज में डालते हुए मेरे पिता जी ने मुझसे कहा, अब्दुल मैं जानता हूँ कि तुम्हारे मन में आगे पढ़ने की कितनी इच्छा है। हम अनपढ़ लोग हैं, लेकिन मैं ने और तुम्हारी मां ने तुम्हें लेकर बहुत उंचे सपने देखे हैं। तुम फिक्र मत करो, जैसे भी हो हम पैसों का इंतजाम करेंगे ताकि तुम अच्छे विद्यालाई में पढ़ सको। रामेश्वरम से दूर, समुद्रपार, चहल पहल भरे रामनाथपुरम शहर में था दश्वाट्स स्कूल। मेरे भईया मुझे वहां ले गए और मेरा दाखिला करवा दिया। वो बहुत अच्छा विद्यालाई था। उन दिनों आजकल की तरह बिजली के पंके नहीं होते थे। मौसम, गर्म और उमस भरा होता तो छात्रों को पेडों के नीचे बैठा कर पढ़ाया जाता। दूसरे विशय की कक्षा में जाने का मतलब होता था दौड कर दूसरे पेड के नीचे जाना। एक दिन मैं जल्दी में गलत कक्षा में चला गया। वहां हमारे गणित के अध्यापक पढ़ा रहे थे। वे चश्मे में से मुझे घूरते हुए बोले। अगर तुम सही कक्षा नहीं ढूंड सकते, तो तुम इस विद्यालाय में क्या कर रहे हो। तुमें तो अपने गाउं लोड जाना चाहिए जहां से तुम आए हो। फिर उन्होंने मेरी गर्दन पकड़ी और पूरी कक्षा के सामने मुझे बेंत लगाए। मेरा दिल तूट गया। मुझे इस विद्यालाय में भेजने के लिए मेरे परिवार ने बहुत त्याक किया था। कभी-कभी मुझे घर की बहुत याद आती थी। लेकिन मैंने ठान लिया था कि मैं अपने परिवार का नाम जरूर रोशन करूँगा। उस दिन मैंने नश्चय कर लिया कि मैं सिर्फ अच्छा चात्र ही नहीं बनूँगा बलके सबसे अच्छा चात्र बनूँगा। मैं दिन रात पढ़ाई में जुट गया। कुछ महीनों बाद जब परीक्षा का परिणाम आया तो मुझे गणित में पूरे अंक में ले थे। मैं उत्सा से भर उठा। अगली सुभै प्रार्थना के बाद मुझे दंडित करने वाले गणित के अध्यापक जी खड़े हुए और मुस्कुरा कर बोले। मैं जिसे भी बेंत लगाता हूँ वहमान बन जाता है। उनकी बात सुनकर सब लोग हसने लगे। फिर अध्यापक जी ने पूरी बात पताई और मेरी और इशारा करते हुए बोले। मेरी बात याद रखना। एक दिन ये लड़का इस विद्यालय और अध्यापकों का मान जरूर बढ़ाएगा। अध्यापक जी की बात सुनकर मैं पहले हुए अपने अपमान की कड़वाहत भूल गया। उस सत्र के खत्म होने पर जब मैं अपने घर लोटा तो हमारे परिवार ने बहुत खुशिया मनाई। मेरी मा ने घर पर ही मिठाई बनाई और पिता जी ने पूरे रामेश्वरम में मिठाई बाटी। और उस दिन मुझे लगा कि मैं भी किसी लायक हूँ। लेकिन अभी बहुत कुछ पाना बाकी था। फाइटर जेट का डिजाइन बनाना। बचपन में रामेश्वरम में मैं और मेरे दोस्त विद्यालाई से पैदल घर वापस आया करते थे। हम रोज गाउं के तालाब के किनारे कुछ देर रुकते। मेरे दोस्त तालाब की लहराती सतह पर कंकड फीकने का अभ्यास करते और मैं बैठा, सारसों और समुद्री पक्षियों को आकाश में उडान भरते देखता। उनकी उडान देखते हुए मैं भविष्य के सपनों में खो जाता था। जैसे जैसे मैं बड़ा हुआ, मुझे अपना लक्षे स्पष्ट दिखाई देने लगा। मेरी समझ में आ गया था कि अपने सपने सच करने के लिए मुझे इंजीनरिंग की पढ़ाई करनी होगी। मदरास इंस्टिट्यूट आफ टेकनोलोजी तकनीकी अध्ययन के लिए दक्षन भारत में सबसे अच्छा संस्थान था। मैंने बड़ी मेहनत से पढ़ाई करके स्कॉलर्शिप हासिल की ताकि मैं इस संस्थान में पढ़ सकूँ। उस दिन मुझे अपना लक्ष्य और भी साफ दिखाई देने लगा जब मैंने MIT में कदम रखा। MIT के परिसर में दो बड़े विमान प्रदर्शन के लिए रखे गए थे। मुझे अच्छी तरह याद है कि बाकी चात्रों के चात्रावास में चले जाने के काफी देर बाद तक भी मैं विमानों के पास बैठा रहता था। इनके निर्मान और डिजाइन ने मेरा मन मोह लिया था। और मेरे मन में भी किसी दिन ऐसा ही विमान बनाने का सपना जागने लगा था। इंजिनरिंग की पढ़ाई के दोरान आखरी प्रोजेक्ट के लिए मुझे कक्षा के चार और साथियों के साथ मिलकर एक फाइटर जेट विमान डिजाइन करने को कहा गया। हमने काम आपस में बांट लिया। एक दिन मेरे काम की प्रगती की जानकारी लेने के बाद हमारे अध्यापक ने मुझ से कहा अब्दुल मैं तुम्हारी कारिय योजना से सच मुझ निराश हुआ हूँ। मैंने तुमसे कहीं बेहतर काम की अपेक्षा की थी। मैंने उन्हें कई कारण बताए लेकिन उन्होंने मेरी एक नस सुनी। आखिर मैंने विनिती की सर मुझे एक महीने का समय दीजी। मुझे विश्वास है कि मैं बेहतर डिजाइन बना लूँगा। उन्होंने मुझ पर नजर डाली और बोले। देखो नौजवान, मैं तुम्हें तीन दिन दे रहा हूँ। अगर सोंबार की सुभै तुमने मुझे इससे बेहतर डिजाइन न दिखाया, तो शायद तुम्हें अपनी स्कॉलर्शिप से हाथ धोना पड़ेगा। मैं स्तब्ध रह गया। मेरा भविश, मेरे सपने, स्कॉलर्शिप पर टिके थे, उसके बिना मैं कुछ नहीं कर पाता। मेरे पास डट कर काम करने के अलावा कोई चारा नहीं था। उस रात मैंने पलक तक नहीं चपकाई। अगली सुबह, बस घंटे भर आराम किया। जरा सा कुछ मुह में डाला और फिर काम में जुट गया। रविवार की सुबह, मैं काम खत्म कर ही रहा था कि अचानक मुझे लगा जैसे, मेरे पीछे कोई खड़ा है। मुड कर देखा तो पाया, मेरे अध्यापक मेरी ड्रोइन को बड़े ध्यान से देख रहे थे। मेरे काम को अच्छी तरह जाचने के बाद उन्होंने मेरी पीठ थप थपाई। और बोले, मैं जानता था कि काम पूरा करने के लिए बहुत कम समय देकर मैंने तुम पर दबाव डादा। लेकिन मैंने कभी उमीद नहीं की थी कि तुम इतना बड़िया काम कर दिखाओगे। अध्यापक जी की बात सुनकर मुझे इतनी राहत और खुशी मिली कि मैं भूल ही गया था कि पिछले तीन दिनों में मैं खाना, सोना, सब भुला कर काम में जुटा रहा था। ना सिर्फ मेरी स्कॉलर्शिप जारी रही बलके मदरास इंस्टिट्यूट आफ टेक्नॉलिजी की परीक्षा भी मैंने बहुत अच्छे अंकों से पास की। मैं विमान का डिजाइन बनाने का अपना लक्ष पाने में सफल रहा था। और अब विमान उडाने के अपने सपने के भी बहुत खरीब आ गया था। मैं सूच कर ही उल्लास से भर उठता था कि बच्पन में देखे समुद्री पक्षियों की तरह मैं भी जल्द ही आकाश में उडान भर पाऊंगा। असफलता से सफलता की ओर आखिरकार प्रक्षेपन की घड़ी आही पहुची। इस क्षण के लिए हम लोगों ने साथ बरस अथक परिश्रम किया था। हमारे दल के सभी लोग सास थामें भारत के पहले उपग्रह प्रक्षेपन यान याने सैटलाइट लॉंच वेहकल एसलवी तीन के प्रक्षेपन की प्रतीक्षा कर रहे थे। उल्टी गिनती शुरू हुई। पहले चरण का प्रदर्शन बहुत बढ़िया रहा। हम मंत्र मुग्ध खड़े देख रहे थे। हमारी आशाएं एसलवी तीन के रूप में उडान भर रही थी। अचानक जैसे सपना टूटा। दूसरा चरण नियंतरण से बाहर हो गया। और तीन सो सत्रह सेकिंड बाद उडान समाप्त करनी पड़ी। पूरा ढाचा समुद्र में जाकिरा। हमारी आशाएं धराशाई हो गई। एक पल जादू था और दूसरे ही पल गहरी हताशा। हम में से ज्यादतर के लिए ये घटना एक बड़ा सदमा थी। मैं क्रोथ और हताशा से भर उठा। एक समबाद दाता सम्मेलन का आयोजन किया गया था। जिसमें प्रक्षेपण की असफलता के कारणों पर चर्चा होनी थी। मैं SLV 3 की असफलता के लिए खुद को जिम्मेदार मान रहा था। और मन ही मन डर से काप रहा था। मैं जानता था कि समबाद दाता सम्मेलन में मेरी और मेरे दल की खूब आलोचना होगी। लेकिन हमारे संगठन के अध्यक्ष प्रुफेसर सतीश धवन ने मुझ से माइक ले लिया। और आत्मविश्वास के साथ सभी प्रश्णों के उत्तर दिये। उनके अविचलित रहने और विचारों की स्पष्टता से मैं सच मुझ बहुत प्रभावित हुआ। प्रुफेसर धवन ने कहा ये अभियान बहुत जटिल होते हैं। हमें पता लगाना होगा के गलती कहां हुई। गलती ठीक करनी है और फिर निश्चित रूप से देखना है के ऐसी गलती दोहराई न जाए। और फिर उन्होंने कहा मुझे पूरा विश्वास है के ठीक एक साल के अंदर हम एक उपग्रह को सफलता पूर्वक पृत्वी की कक्षा में स्थापित करने का लक्ष प्राप्त कर पाएंगे। उनके इस वाक्य ने मेरी बहुत हिम्मत बढ़ाई और मैं जोश से भर उठा। पिछले सप्ताहा भर मैं नाम मातर ही सोया था। मैं सीधा अपने कमरे में गया और विस्तर पर जाके रा। ठीक एक साल बात 18 जुलाई 1980 को एक बार फिर पूरे देश की निगाहे हम पर थी। भारतीय अंतरिक्ष कारेक्रम का भविश्य बदल देने वाले प्रक्षेपण की घड़ी आपहुची थी। तड़के ही SLV3 ने उडान भरी। उपक्रह कक्षा में सफलता पूर्वक स्थापित हो चुका था। और तब मैंने अपने जीवन के सबसे महत्वपूर्ण शब्द बोली। मिशन डारेक्टर कॉलिंग ओल स्थेशन्स। सभी चरण सफलता पूर्वक पूरे कर लिये गए हैं और उपक्रह रोहिनी अब अपने ग्रह पत में हैं। चारों ओर से उल्लास भरी आवाजें उठने लगी। जब मैं इमारत से बाहर निकला तो मेरे सहकर्मियों ने मुझे कंधों पर उठा लिया। और जुलूस बनाकर प्रक्षेपन स्थल की ओर ले चले। वो मेरे जीवन का सबसे गर्व भारा और सबसे सुखद क्षण था। मुझे अपने दल पर बहुत गर्व हुआ। पूरा देश उत्साह से भर उठा। भारत उपग्रह प्रक्षेपित करने की क्षमता से संपन्न देशों के छोटे से समूह में शामिल हो गया था। हर अखपार के पहले प्रिष्ट पर उपग्रह के सफल प्रक्षेपन की खबर थी। एक बार फिर संबाद दाता संमेलन हुआ। मैंने प्रोफेसर धवन से अनुरोध किया कि संबाद दाता संमेलन वे ही संबोधित करे। लेकिन इस बार उन्होंने माइक मेरी ओर करके मुझे ही प्रशनों के उत्तर देने दिये। उन्हें पता था कि इस पर्योजना पर मैंने कितना श्रम किया है। और उन्हें लगा कि प्रश्णों के उत्तर मुझे ही देने चाहिएं। उस दिन मैंने सीखा कि दल का नेता अपने दल का मार्ग दर्शन कैसे करता है। वो असफलता का दोश खुद लेकर सफलता का श्रेय अपने दल को देता है। मैंने मन ही मन सोचा कि काश किसी दिन मैं भी ऐसे ही अपने दल को प्रुचसाहित कर पाँ मिसाइल मैं अखबारों में अगनी मिसाइल की बार बार असफलता और उसके परीक्षण में हो रही देरी की काफी चर्चा थी अंतरिक्ष विज्ञान के क्षेत्र में ऐसी देरियां होती ही रहती हैं लेकिन देश ये बात समझने को तैयार नहीं था अपनी समस्याएं हमें खुद ही सुलजानी थी लोग अपने अपने ढंग से देरी का मतलब निकाल रहे थे अमूल के एक विज्ञापन में तो हसी हसी में यहां तक सुझाव दे डाला गया कि अगनी को चलाने के लिए उन्हें अमूल मक्षन का इस्तेमाल इन्धन के तोर पर करना चाहिए परीक्षन में देर होने के कारण अखबार हाथ धो कर हमारे पीछे पड़े थे और बार बार की असफलता से मेरे दल का मनुबल तूट चुका था मुझे वे अनेक अवसर याद आए जब हमारे दल के नेताओं ने हमारा मनुबल बढ़ाया था मैंने सोचा कि क्यों ना मैं भी ऐसा ही कुछ करूँ मैंने एक सभा आयोजित करके अपने दल के दो हजार सदस्यों को सम्बोधित किया हमें एक महान अवसर दिया गया है सभी बड़े अवसरों के साथ बड़ी चुनौतियां भी जुड़ी होती है हम हिम्मत नहीं हार सकते हमारे देश को हम से कम से कम इतना तो मिलना ही चाहिए मैं बात खत्म कर ही रहा था कि अनायास मेरे मुह से निकला मैं वादा करता हूँ कि अगले परीक्षण में अगनी का प्रक्षेपन सफल रहेगा मेरा दल अचानक उर्जा से भर उठा नई जोश से भर कर मेरे दल ने जबरतस्त इच्छा शक्ती दिखाते हुए बड़ी लगन से काम किया आखिर प्रक्षेपन की तारीख 22 मैं 1989 तै हुए सीना के जनरल और रक्षा मंत्री जैसे गणमान्य व्यक्ती प्रक्षेपन देखने आए प्रक्षेपन से पहली रात हम पूर्णिमा की चांदनी में दमकते समुद्र थट पर सहर के लिए गए गरच्ती लहरें चट्टानों से टकरा रही थी हम सभी के मन में ये प्रश्न घुमड रहा था कि क्या कल अगनी का प्रक्षेपन सफल रहेगा लेकिन इस बारे में कोई भी कुछ बोलना नहीं चाहता था आखिर रक्षा मंत्री ने चुप़ी दोड़ी और मुझसे पूछा खलाम, कल हमें अगनी की सफलता की खुशी कैसे मनानी चाहिए तुम्हारी क्या इच्छा है प्रश्न सरल था लेकिन मैं तुरंट उसका उत्तर नहीं दे पाया सूचने लगा कि मुझे क्या चाहिए मेरे पास क्या नहीं था और तभी मुझे एक खयाल आया मैंने का हमें अपने शूद केंद्र में एक लाख पौधे रोपनी है रक्षा मंत्री का चेहरा चमक उठा उन्होंने गदगद होकर भविश्यवानी की अगनी की सफलता के लिए धर्ती माता तुम्हें आशीर बात देगी कल हमें सफलता जरूर मिलेगी अगले दिन सुभह साथ बचकर दस मिनट पर अगनी का प्रक्षेपन हुआ एकदम बाधा रहित और तुटी ही ये बिलकुल ऐसा ही था जैसे कोई बुरे सपने के बाद जागे और पाए कि उज्वल सवेरा उसका स्वागत कर रहा है विभिन्न कार्य के इंद्रूं पर पांच वर्षों तक लगातार चले काम का अच्छा परिणा मिला था कुल 600 सेकेंड की सुंदर उडान ने हमारी सारी ठकान को पूच डाला बरसों की मेहनत की ये अदभुत परिणती सामने आई थी ये मेरे जीवन के महानतम क्षणों में से एक था और हमेशा रहेगा सुंदर पांच ने के ये एक येद में से स सकति कदिक बाष्गiranता पर बाचन Maybe व स्कतो बाच टूहं ओानें, क्षब बाच! क्यु मिलेजर रहे दोगले साल की ये ल концตवë ड्र हावडती ओेवस्ड Всे लिवस्यों बात्तो ढार्पतार दूजर थी आपकी